जय श्री गणेश दोस्तों, welcome to New Diamond Classes. जैसे कि आप लोग सभी लोग जानते हैं कि ये आपकी साइंस की क्लास है, डेली आठ बजे ये क्लास आपकी होती है, ठीक है। हम लोग इसमें क्या करते हैं, पचास क्वेश्चन लेते हैं बहुत ही धांसू तरीके से। ये आप लोगों की चैलेंज सीरीज चल रही है। सभी लोग एक बार क्या कर देंगे, वीडियो को एक बार सभी लोग शेयर कर देंगे। इसे बिल्कुल यहाँ पे कमलेश जी राम राम, ठीक है, सागर जी जय श्री राम, सभी लोगों को जय श्री राम, ठीक है। बिल्कुल यहाँ पे मीना मीना जी यहाँ पर गुड इवनिंग, ठीक है। सभी लोग एक बार वीडियो को शेयर कर देंगे फटाफट आप लोग। आज आपकी बहुत ही होली के दिन बाद क्लासेस हो रही है, बहुत दिन बाद क्लासेस हो रही है, तो सभी लोग एक बार वीडियो को शेयर कर देंगे आप लोग, ताकि दूसरे लोगों को भी पता चल जाए कि आपकी क्लास स्टार्ट हो गई। बिल्कुल यहाँ पे मीना जी जय हिंद जय भारत, ठीक है। चलिए हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। राम राम सभी लोगों को राम राम। यहाँ पर सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे, अगर किसी ने वीडियो को लाइक नहीं किया है अभी तक, एक बार वीडियो को सभी लोग लाइक कर देंगे। और जल्दी से हम लोग अगले क्वेश्चन क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बिना टाइम गवाए हम लोग, ठीक है। मोहित त्रिवेदी जी हेलो। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहले क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आते हुए कुछ इस प्रकार से सभी लोग बताएंगे इसका आंसर। बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये। आपके पचास में से आपके कितने नंबर आए आप लोग सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। कम से कम चालीस प्लस तो आनी चाहिए अब तो आप लोगों के। ये आपके previous year paper based question है, सारे प्रीवियस ईयर पेपर में आए हुए सारे क्वेश्चन है ये आपके। चलिए आपसे पूछा गया है यहाँ पे आपसे कि सूर्य की वास्तविक प्रतिबिंब इसके द्वारा बनता है। Real image of sun is formed by, सूरज सूरज का रियल इमेज किससे द्वारा बनता है ये बताना है आपको, जल्दी से बताइए। बहुत ही सरलतापूर्वक क्वेश्चन है, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया। सागर जी कह रहे हैं यहाँ पे डी ऑप्शन, ठीक है, स्पेरिकल मिरर कह रहे हैं यहाँ पर, और मीना जी यहाँ पे कह रहे हैं बी ऑप्शन, यहाँ पे कॉनकेव मिरर, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। कॉनकेव मिरर अर्थात बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। मीना जी बिल्कुल सही जवाब है, कॉनकेव मिरर यहाँ पे बिल्कुल, यहाँ पे कमलेश जी बिल्कुल सही जवाब दिया आपने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए कॉनकेव मिरर का काम ही है कि आपका क्या होता है, फोकस को एक जगह इकट्ठा करना। सूर्य की रोशनी बहुत प्रकार से आ रही है, आप लोगों ने देखा होगा सूर्य की रोशनी आ रही है, फिर आप उसको एक फोकस पे कर देते हैं, ठीक है। कॉनकेव मिरर यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है आपका, ध्यान दीजिएगा, बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है आपका, बिल्कुल कमलेश जी सही उत्तर। अगले क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। बहुत ही धांसू तरीके के पचास क्वेश्चन है जो बहुत बार रिपीट होते हैं। चलिए आपसे पूछा गया यहाँ पे clinical thermometer read temperature from, ठीक है, क्लिनिकल थर्मामीटर जो होता है, बिल्कुल रिया जी सही जवाब दिया है कॉनकेव। क्लिनिकल थर्मामीटर की जो रेंज होती है वो आपको बताना है यहाँ पर। चलिए जल्दी से बताइए, ये भी बहुत बार रिपीट होने वाला क्वेश्चन है, बहुत ही सरल, जल्दी से बताइए। आपसे पूछा एक नेदिंका थर्मोमीटर तापमान पड़ता है, कितना थर्मोमीटर कितना तापमान पड़ता है? शिवानी जी कह रही ए ऑप्शन, ठीक है। ध्यान रखेंगे यहाँ पर आपका 35 डिग्री सेल्सियस से आपका जाता है यहाँ पर 42 डिग्री सेल्सियस तक, ध्यान रखेंगे यहाँ पर आप लोगों का बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है, यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट जवाब है यहाँ पर, ठीक है।
बिल्कुल सही जवाब 35 42, बिल्कुल कमलेश जी सही लिख रहे हैं आप, 35 42 बिल्कुल सही है यहाँ पर। बी ऑप्शन रिया जी बिल्कुल सही, मीना मीना जी बिल्कुल सही जवाब बिल्कुल यहाँ पर। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। चलिए नया क्वेश्चन आ गया आपकी स्क्रीन पे, जल्दी से बताएंगे। आपसे पूछा गया यहाँ पर, ठीक है, तांबे या लोहे के चम्मच पर विद्युत लेपन के दौरान, ठीक है, क्या होता है ये बताना आपको। During electroplating of copper on an iron spoon क्या होगा यहाँ पर ये बताइए जल्दी से, क्या होगा यहाँ पर। बी ऑप्शन कह रहे हैं कि mass of the cathode increase होगा, कह रहा जा रहा है। देखिए इंक्रीज कहा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, mass of the cathode decrease होता है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर आपका जो ऑप्शन है यहाँ पर mass of the cathode decrease, जो कि सी वाला ऑप्शन है यहाँ पर, बिल्कुल सही जवाब है, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है यहाँ पर। ध्यान दीजिएगा मास ऑफ द कैथोड यहाँ पर डिक्रीज होता है ना कि इंक्रीज होता है, ध्यान दीजिएगा। चलिए ज्योति जी भी कह रही हैं बी ऑप्शन, सी ऑप्शन यहाँ पर सही जवाब है, डिक्रीज होगा। चलिए यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पर रिया जी और शिवानी जी बिल्कुल सही जवाब। चलिए आपसे आपसे पूछा जा रहा है, ईवीएस से क्वेश्चन आया है कि पद जारी आपसे पूछा गया है, ध्यान रखेगा, जरी, पद जरी इससे संबोधित करता है, संबोधित करता है, जल्दी से बताइए क्या होगा। द टर्म जरी रिफर टू, किससे होगा टर्म जरी, किससे रिफर है यहाँ पर जल्दी से बताएंगे। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये भी, ईवीएस का क्वेश्चन है, अगर ये क्वेश्चन नहीं पढ़ा होगा आप लोगों ने तो आंसर नहीं लगा पाएंगे इसका। चलिए कपड़े से जुड़े मोती यहाँ पे कहा जा रहा है शिवानी जी की तरफ से। चलिए बिल्कुल यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, आपके जो राइट आंसर है यहाँ पर आपका फर्स्ट आंसर बिल्कुल कपड़े में बुने गए धातु के धागे, यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है ए ऑप्शन, ठीक है, कपड़े में बुने गए धातु के धागे जिसे हम क्या कहते हैं जरी, यहाँ पर इससे संबोधित है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। चलिए बिल्कुल सी ऑप्शन नहीं होगा यहाँ पर, ए ऑप्शन बिल्कुल कड़क जवाब है, सही जवाब है, ठीक है, कपड़े में बुने हुए गए धातु यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पर नए क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर आ गया है। चलिए नया क्वेश्चन है, थोड़ा सा इसको इंपॉर्टेंट लिख लेंगे, ये रिएक्शन बेस्ड क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे। चलिए आपसे पूछा गया है जब तनुकृत सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है, तनुकृत यानी कि आपसे पूछा गया है डाइल्यूट, यहाँ पर डाइल्यूट सल्फ्यूरिक अम्ल को चूने के जल में मिलाया जाता है तो कौन से उत्पादों का निर्माण होता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, ऐसे जितने भी सारे क्वेश्चन आ रहे हैं स्पेशली उसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा आप लोग और अपने पास रखिए उसको और पढ़िए उसको बार बार। चलिए यहाँ पर बताएंगे, आपसे पूछा गया तनुकृत सल्फ्यूरिक अम्ल से चूने में जल में मिलाना जाता है तो क्या उत्पाद निर्माण होता है यहाँ पर। सी ऑप्शन यहाँ पे सभी लोग कह रहे हैं ज़्यादातर, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइए, सभी लोग कार्बन डाइऑक्साइड के साथ जा रहे हैं, बिल्कुल ध्यान देंगे। यहाँ पर ए ऑप्शन कह रहे हैं यहाँ पर कुछ लोग पर, बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है आपका, कैल्शियम सल्फेट एंड वाटर यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट जवाब है, ध्यान रखेंगे, बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है जो कि शिवानी जी ने दिया है। शिवानी जी बिल्कुल सही जवाब दिया आपने। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन है, कोई भी बता देगा आप में से कि लेंस आपसे पूछा गया है, जल्दी से बताएंगे। बहुत ही इजी क्वेश्चन है कि लेंस का प्रयोग व्यापक रूप से चश्मे के, चश्मे में किया जाता है, इसके लिए किसके लिए किया जाता है ये बताइए, चश्मे के लिए किया जाता है। क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन के नाम में पांचवा क्वेश्चन नंबर आया है, जल्दी से बताएंगे, जो कि मीना जी कह रही हैं फिफ्थ बी यहाँ पर कह रहे हैं। चलिए यहाँ पर जल्दी से बताएंगे क्या होगा इसका आंसर। ठीक है, प्राची शुक्ला जी यहाँ पे कह रही हैं सी ऑप्शन। चलिए जल्दी से बताएंगे। देखिए आपके जो चश्मे का लेंस अपन लोग लगाते हैं, किसी को भी क्या होता है कम ज्यादा दिखता है यहाँ पर, तो उसमें क्या होगा, उसका आई डिफेक्ट को दूर करने के लिए नेत्र दोष से संबंधित होता है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। ठीक है, नेत्र दोष में संशोधन के लिए, जो कि हमारा बी डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट जवाब है। ठीक है, डी ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पे मीना जी बिल्कुल सही, ज्योति मीना जी बिल्कुल सही जवाब, यहाँ पे डी ऑप्शन, शिवानी जी बिल्कुल सही, सागर नामदेव जी बिल्कुल सही जवाब। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ध्यानपूर्वक भी अगर क्वेश्चन को पढ़ेंगे तो आंसर आप लोग सही कर देंगे। चलिए इसमें आपसे पूछा जा रहा है इनमें से कौन सा कथन गलत असत्य है। ठीक है, असत्य कथन बताना है आपको, थोड़ा सा ध्यान से पढ़ेंगे क्वेश्चन को, असत्य आपको बताना है इसमें से कौन सा गलत है। चलिए जल्दी से बताएंगे निम्न में से कौन सा कथन गलत लिखा हुआ है, कौन सा गलत यहाँ पे कथन लिखा हुआ है। चलिए यहाँ पर सी ऑप्शन कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं डी ऑप्शन। ध्यान दीजिएगा आपका ये क्वेश्चन नंबर सेवन आपके क्वेश्चन नंबर सिक्स आपकी स्क्रीन पे है, जिसका राइट आंसर क्या होगा कि वन में वनस्पति व पशु एक दूसरे पे स्वतंत्र है। ठीक है, बिल्कुल यहाँ पे एक दूसरे पे वो क्या है, स्वतंत्र नहीं है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जो कि सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट जवाब है। ठीक है, डिपेंड होते हैं, कथन गलत बताना था आपको तो ये कथन गलत लिखा हुआ है कि वन वन की वनस्पति और पशु एक दूसरे से स्वतंत्र है यहाँ पर, जो कि सी वाला ऑप्शन यहाँ पे गलत लिखा हुआ है। सी ऑप्शन कथन यहाँ पर आपका गलत लिखा हुआ है। चलिए ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पर अब आ रहा है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, इससे हर बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है आपके MP_POLICE में, चाहे एमपीएसआई हो, सारे उसमें ये क्वेश्चन पूछा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लीजिएगा और हर बार इस क्वेश्चन को गलत करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन के सामने आ गया है। चलिए यहाँ पर बताइए, आपसे पूछा गया which is the hottest part of the flame इधर बेसन बर्नर। ठीक है, बुनसेन बर्नर, ठीक है, बुनसेन बर्नर की लौ का सबसे गर्म भाग कौन सा है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। सी ऑप्शन कह रहे हैं यहाँ पर कमलेश जी, यहाँ पे कह रहे हैं सी ऑप्शन, प्राची जी कह रही है ए ऑप्शन, सागर जी भी कह रहे हैं सी ऑप्शन। ध्यान दीजिएगा, इसका बिल्कुल राइट आंसर है जो आउटर मोस्ट कह रहे हैं, आउटर मोस्ट जोन यहाँ पर बिल्कुल सही है, इनर मोस्ट जोन नहीं होगा यहाँ पे, ध्यान दीजिएगा। मीना मीना जी बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पर आपका, क्या सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं हम लोग।
अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आते हुए जल्दी से बताएंगे, नया क्वेश्चन आ गया है। चलिए आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पे the most common example of curved mirror. चलिए यहाँ पर कर्व्ड मिरर के बारे में पूछा है, आज आपको पता चल जाएगा कर्व्ड मिरर क्या होते हैं। ठीक है, एक वक्र दर्पण का सबसे सामान्य उदाहरण है, क्या होगा यहाँ पर? ठीक है, तीन ही ऑप्शन है, ध्यान दीजिएगा, एक नॉन ऑफ दिस ले लीजिएगा यहाँ पर। चलिए यहाँ पर जल्दी से बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। सी ऑप्शन कह रहे हैं यहाँ पे स्पेरिकल मिरर, बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पर, स्पेरिकल मिरर बिल्कुल सही जवाब, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है यहाँ पे। कर्व्ड मिरर को स्पेरिकल मिरर जिस कह रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पर। चलिए बिल्कुल यहाँ पे डी ऑप्शन कह रहे हैं, मतलब सी समझ लेता हूं मैं, क्योंकि तीन ही ऑप्शन है यहाँ पर हमारे। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर नाइन आपसे टेन पूछा जा रहा है, नाइन हमारा निकल चुका है, क्वेश्चन नंबर टेन आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर, जल्दी से बताएंगे। चलिए नाइन का सी कह रहे हैं, पिछले वाले का बिल्कुल सही जवाब। नया क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है, जल्दी से बताएंगे। चलिए आपसे पूछा गया यहाँ पर कि the body can only move when the, के जल्दी से बताएंगे क्या होगा इसका राइट आंसर। शरीर तभी संचाल कर सके, घर्षण बल क्या होगा यहाँ पर, घर्षण बल क्या होगा? चलिए बी ऑप्शन कह रहे हैं लेस देन अप्लाई द वो, लगाए गए बल से कम होगा यहाँ पर, बिल्कुल यहाँ पे सही जवाब दे रहे हैं यहाँ पे फोर्स ऑफ फ्रिक्शन यहाँ पर बिल्कुल सही, सी ऑप्शन नहीं होगा यहाँ पर, ग्रेटर कैसे होगा यहाँ पर, लगाया गया यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, यहाँ पे लगाए गए बल से कम होगा, बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब है, बिल्कुल सही है। देखिए शरीर, देखिए शरीर तभी संचाल यानी कि संचाल कर सके सकेगा जब घर्षण बल क्या होगा आपका, लगाए बल से कम होगा। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, अगर फ्रिक्शन ज्यादा होगा तो चीज मूव ही नहीं करेगी आपकी। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर हम लोग। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है यहाँ पर, जल्दी से बताएंगे क्या होगा इसका राइट आंसर। ठीक है, noise pollution is a considered to be cause by sound louder than, किससे ज्यादा होगा तो बताइए नॉइज पॉल्यूशन हो जाएगा, जल्दी से बताएंगे। ठीक है, होने से प्रदूषण होगा, रव प्रदूषण होगा। ठीक है, चलिए जल्दी से बताइए किसके कितना होना चाहिए यहाँ पे, कितना डेसिमल होना चाहिए, हंड्रेड फिफ्टी, वन ट्वेंटी या वन फिफ्टी। बहुत ही अच्छा यहाँ पर आंसर करा है यहाँ पे सागर नामदेव जी ने, बिल्कुल यहाँ पर सही कह रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पे प्राची शुक्ला जी बिल्कुल सही उत्तर यहाँ पर 120 डीबी यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। कमलेश जी, मीना मीना जी बिल्कुल सही जवाब, सागर जी बिल्कुल सही जवाब। नए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, अगर जो पहले से मेरे से क्लास ले रहा है साइंस की वो इसका आंसर आराम से दे देगा। चलिए आपको बताना है वह जीव जिसमें नाभिकीय पदार्थ और कोशिका द्रव्य के बीच नाभिकीय झिल्ली नहीं होती है कहलाता है। यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर बताना है आपको न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट है, यहाँ पर बताना है आपको क्या होगा, nuclear membrane between nuclear material and cytoplasms are called. जल्दी से बताएंगे, do not have nuclear membrane क्या होगा, उसे क्या कहते हैं यहाँ पर, जल्दी से बताइए। ठीक है, यहाँ पर किसी ने कहा यूकैरियोटिक सेल यहाँ पर कह रहे हैं।
ठीक है, सेल और यूकैरियोटिक्स में अलग अंतर है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर प्रोकैरियोटिक यहाँ पे कह रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पे सही जवाब सागर नामदेव जी, मीना मीना जी बिल्कुल यहाँ पे, कमलेश जी बिल्कुल सही जवाब, सी ऑप्शन प्रोकैरियोटिक बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब है, सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पर, प्रोकैरियोटिक्स यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है। ज्योति मीना जी बिल्कुल सही जवाब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बहुत ही बेसिक यूनिट का क्वेश्चन और बहुत ही बेसिक क्वेश्चन, ठीक है, बेसिक यूनिट आपसे पूछा गया है, गति का मूलभूत इकाई क्या है। देखिए मैं टॉपिक वाइज आपको साइंस पढ़ा रहा था, उसमें मैंने यूनिट के चैप्टर पूरा करवाया था, उससे एक बार क्वेश्चन नहीं आएगा आपसे, ये ध्यान रखिएगा। प्लेलिस्ट में जाइएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट मिलेगी टॉपिक वाइज साइंस की, उसमें मैंने कुछ टॉपिक पूरे पूरे करा दिए, उससे बाहर क्वेश्चन मिलेंगे ही नहीं आपको। चलिए यहाँ पर बताएंगे क्या होगी बेसिक यूनिट स्पीड की। यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पे प्राची शुक्ला जी का आंसर आ गया है, बिल्कुल ज्योति मीना जी का भी आंसर आ गया, बी यानी कि मीटर पर सेकेंड, बिल्कुल सही जवाब है, बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, चलिए यहाँ पर आपसे पूछा गया यहाँ पे कि oxygen is transport to all the cell of the body by by the कैसे होगा यहाँ पे बताइए। ऑक्सीजन का परिवहन शरीर की सभी कोशिकाओं में इनके द्वारा किया जाता है, किसके द्वारा किया जाता है जल्दी से बताइए। आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लाज्मा, प्लेटलेट्स, किसके द्वारा होता है? बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब दिया है शिवानी जी ने, बिल्कुल सही जवाब है। आरबीसी सागर नामदेव जी बिल्कुल सही, आरबीसी सभी लोग कह रहे हैं, आरबीसी यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है यहाँ पे। ज्योति मीना जी बिल्कुल, प्राची जी बिल्कुल सही आंसर। चलिए वीडियो को लाइक नहीं किया एक बार तो फटाक से एक बार वीडियो को सभी लोग लाइक कर देंगे। और अर्जुन सर की क्लास नहीं लिए आप लोगों ने तो बिल्कुल जाके देखिएगा, धांसू से 100 क्वेश्चन लिए थे उनने आज। चलिए आपसे पूछा गया यहाँ पे, ठीक है, गुड़हल का प्रभाव, ठीक है, प्रवर्धन इसके द्वारा आसानी से किया जा सकता है। जल्दी से बताएंगे गुड़हल, ठीक है, जल्दी से बताएंगे गुड़हल का प्रवर्धन इसके द्वारा आसानी से किया जा सकता है, ठीक है। Hibiscus can be easily propagated by, जल्दी से बताएंगे क्या होगा यहाँ पर। फर्मेंटेशन कह रहे हैं, बर्डिंग कह रहे हैं, स्टीम कटिंग कह रहे हैं, या फिर स्पोर फॉर्मेशन कह रहे हैं। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, यहाँ पर क्या इसका आंसर होगा। यहाँ पर ए ऑप्शन कह रहे हैं फर्मेंटेशन, यहाँ पर नहीं, यहाँ पर फर्मेंटेशन नहीं होगा। देखिए मैं आपको एक चीज बताता हूँ, स्टेम कटिंग यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है। पहले तो देखिए इसका मतलब क्या होगा यहाँ पे, hibiscus can be easily propagate. यहाँ पर आपने देखा होगा यहाँ पे गुलाब की डाली वगैरह हम लोग काटते हैं उसको और एक जगह मिट्टी में गाड़ देते हैं तो गुलाब का पेड़ बाकायदा उग जाता है, ठीक है, पेड़ क्या मतलब पौधा उग जाता है उसका, ठीक है। तो ये उसी के बात है, स्टेम कटिंग के बाद है कि तना काट देते हैं और दोबारा लगा देते हैं तो स्टेम से क्या हो जाता है, पौधा उग जाता है। बिल्कुल यहाँ पे स्टेम कटिंग यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है आपका, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट जवाब है। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे ज्योति जी बिल्कुल सही जवाब है, कमलेश जी बिल्कुल। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको ये बताना है कि थर्मामीटर का वह हिस्सा जो पारक को पारे के स्तर को अपने आप गिरने से रोकता है? ठीक है, जैसे डॉक्टर साहब ने भैया क्या करा यहाँ पर हमारा चेक किया बॉडी टेम्परेचर, ठीक है, और बाहर ला के देखा उनने, और भैया देखा वो तो ड्रॉप हो गया, तो उसको ड्रॉप होने से कौन रोकता है यहाँ पर, जल्दी से बताएंगे। ये आपका क्वेश्चन सीधे तरीके से पूछा गया है आपसे। The part of the thermometer to prevent mercury level of falling on its own is called. जल्दी से बताएंगे क्या होगा इसका राइट आंसर। बी ऑप्शन कह रहे बल्ब, अरे बल्ब के द्वारा कहां से होगा, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है ये, क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है। देखिए ए ऑप्शन, बहुत से लोग नए दिख रहे हैं, उनका आंसर यहाँ पे सही नहीं आ रहा है, ध्यान रखिएगा ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल किसी का भी सही नहीं आया यहाँ पर, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था ये, लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था कि जो आपका क्या होता है यहाँ पे थर्मामीटर होता है, उसमें मरकरी भरा होता है, उसका लेवल कौन गिरने से रोकता है, किंग यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सागर नामदेव जी बिल्कुल ए ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब। नए क्वेश्चन पे चलिए, ये क्वेश्चन आज और आपको थ्योरी के लिए मिल गया है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन आया है ये, जिसके भी पेपर में आया होगा, जिसको कॉन्सेप्ट पता होगा उसने ये टिक कर लिया होगा। आपसे पूछा गया यहाँ पर कि एक विलयन द्वारा पाँच सौ बारह हर्ट्ज या सेवन सिक्सटी हर्ट्ज के आवृत्ति को दो संगीत स्वरों का उत्पादन हो रहा है, ठीक है, इनमें से किसकी अधिक पीच है, यहाँ में पीच पूछा गया, हाईएस्ट पीच किसका है इनमें से, चलिए बताइए। ठीक है, बिल्कुल सागर जी सही बताया। नया क्वेश्चन है, जल्दी से बताएंगे आपसे। 512 हर्ट्ज आपको दिया है फ्रिक्वेंसी का और 768 हर्ट्ज दिया हुआ है, इसमें किसकी हाई पिच होगी, जल्दी से बताएंगे क्या होगा इसका राइट आंसर। अगर किसी को ये कॉन्सेप्ट नहीं पता, मैं अभी बताऊंगा, उसे ध्यान रखिएगा। चलिए यहाँ पर बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आया है, जल्दी से बताइए। फ्रिक्वेंसी आपको दे रखी है, अब इनमें से किसकी हाई पिच होगी। सी ऑप्शन यहाँ पे कह रहे हैं both have the same frequency, बिल्कुल यहाँ पर सही आंसर किसी का भी नहीं आया, इसका राइट आंसर होगा 768 हर्ट्ज। ध्यान रखिएगा फ्रीक्वेंसी अगर ज्यादा है तो आपकी पीच जो होगी वो भी ज्यादा होगी, ध्यान रखिएगा पीच साउंड जो होगा आपका वो भी ज्यादा होगा। फ्रीक्वेंसी अगर कम है तो आपकी पीच भी कम होगा, ध्यान रखिएगा यहाँ पर, ठीक है। जो पतलापन होता है ना आवाज में, वो क्या पीच यहाँ पर, ध्यान रखिएगा, ठीक है। बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पर आपका, यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पर, ठीक है। अगर सेवन सिक्सटी सिक्सटी एट हर्ट्ज यहाँ पर ज्यादा फ्रिक्वेंसी है तो आपका पीच भी किस में ज्यादा होगा, जिसकी फ्रिक्वेंसी सबसे ज्यादा है। चलिए थोड़ा सा रिवॉल्यूशन बढ़ा लीजिए अगर दिख नहीं रहा है तो थोड़ा सा। चलिए आगे चलते हैं, यहाँ पर आगे बढ़ते हैं यहाँ पर अगले क्वेश्चन की तरफ। थोड़ा सा समय की कम आ, कमी के कारण पीडीएफ नहीं बना पा रहा हूँ अभी आप लोगों के लिए, ठीक है। बाकी आप लोगों को पता है कि मैं पीडीएफ बनाता हूँ आप लोगों के लिए बाकायदा, ठीक है। तो यहाँ पर बताइए जल्दी से, एक और नया क्वेश्चन आ गया, उसमें थोड़ा सा क्या फॉन्ट को साइज बढ़ा देते हैं तो आपको अच्छे से दिखाई देता है। थोड़ा सा रिवॉल्यूशन बढ़ा लीजिएगा तो आपको दिखने लग जाएगा। नया क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, जल्दी से बताएंगे। आपसे पूछा गया select the best electrical conductor from the metal given below, इनमें से बताना है आपको कौन सा क्या है बेस्ट इलेक्ट्रिकल कौन सा है यहाँ पर, ठीक है। कंडक्ट फ्रॉम द मेटल यहाँ पे बेस्ट बताना है आपको।
चलिए यहाँ पर सभी लोग कंडक्ट तो सभी कर लेते हैं, बेस्ट आपको आंसर करना है। बिल्कुल यहाँ पे प्राची जी ने आंसर कर दिया है, शिवानी जी यहाँ पे कह रही है चांदी, यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, सिल्वर यानी कि बिल्कुल सही जवाब है, ए ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन ध्यान रखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है, यहाँ पर बताएंगे। आपसे पूछा गया है यहाँ पर द डिवाइस इज डैश, ठीक है, used by the doctor to amplify the heart of the sound, ठीक है, it consist of the ear piece and tube. जल्दी से बताएंगे क्या होगा यहाँ पर। बहुत ही बढ़िया, पहले वाले ऑप्शन से हमें पता चल गया कि डॉक्टर का हेडफोन की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है। बिल्कुल अभिषेक ओपी जी आप थोड़ा सा रिप्लाई लेट कर रहे हैं, सिल्वर आंसर कर रहे हैं। लाइव बटन दिख रहा होगा लेफ्ट साइड आपकी स्क्रीन पर, आप उसको प्रेस कर लीजिए, वीडियो के साथ आप आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर बताइए डी ऑप्शन कह रहे हैं स्टेथोस्कोप यहाँ पे कहा जा रहा है। चलिए बाकी आपको देखिए एक ऑप्शन यहाँ से पता चलेगा आपको, फिर बताना ear piece tubes and dash, ठीक है। जल्दी से बताएंगे क्या होगा। बिल्कुल यहाँ पे ध्यान रखेंगे, यहाँ पर आपका क्या राइट आंसर होगा। यहाँ पर चेस्ट पीस यहाँ पर बिल्कुल सही, स्टेथोस्कोप और चेस्ट पीस यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब होगा होगा। यहाँ पे चेस्ट पे लगाएगा कि ना कि हार्ट के ऊपर लगाएगा, वो हार्ट पे थोड़ी ना लगाता, चेस्ट पे लगाता है। ध्यान रखिएगा स्टेथोस्कोप को और एयर पीस और ट्यूब्स यहाँ पर ध्यान रखेंगे। यहाँ पर आपका क्या आंसर है, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट जवाब है। बिल्कुल यहाँ पर अभिषेक जी बिल्कुल ओपी आंसर आपका सी ऑप्शन, बिल्कुल यहाँ पे डी में कंफ्यूज हो रहे थे सभी लोग। चलिए चलिए बहुत ही बढ़िया, यहाँ पे स्क्रीन नीचे स्लाइड होते हुए हमारी नया क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, जल्दी से बताएंगे। चलिए नया क्वेश्चन आ गया, यहाँ पर बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। चलिए the phenomena that help us to see different object around us, ठीक है, जल्दी से बताएंगे क्या होगा इसका राइट आंसर। बिल्कुल यहाँ पर सी दिया था पहले, चेंज कर दिया, ऑप्शन को चेंज नहीं करना है आपको, आप स्टक रहें उस पर कि हाँ हमारा यही आंसर है, चाहे गलत हो चाहे सही हो। चलिए नया क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है, जल्दी से बताएंगे। बिल्कुल यहाँ पे ध्यान रखेंगे, यहाँ पर क्या होगा यहाँ पे, ठीक है, वह परिघटना जिससे हम अपने आसपास के विभिन्न वस्तुओं को देख सकते हैं कहलाती है। यहाँ पर ध्यान रखेंगे, यहाँ पर रेगुलर रिफ्लेक्शन, यहाँ पर बिल्कुल ए ऑप्शन कहा है मीना, मीना जी ने बिल्कुल यहाँ पे मीना जी बिल्कुल सही जवाब आपने दिया है, रेगुलर रिफ्लेक्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब होगा यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, चलिए आगे चलते हैं यहाँ पे नए क्वेश्चन के ऊपर। आप हम लोग आए, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जल्दी से बताएंगे। ठीक है, यहाँ पे जो है खाद्य श्रृंखला में लापता कड़ी डाले, ठीक है, लापता कौन सा है यहाँ पे बताइए। यहाँ पर एक आपका यहाँ पर एस्केप करा हुआ है, यहाँ पर आपको इसको फुलफिल करना है। चलिए यहाँ पर ये चेंज हो गया, ध्यान रखिएगा।
ठीक है, अभी मैं कुछ टाइम बाद आपके फिर क्या होना है डिस्क्रिप्शन वाली लेकर आने वाला हूँ साइंस के क्वेश्चंस की, ठीक है। उसमें मैं आपको बाकायदा क्वेश्चन को ज़्यादा जितना ज़्यादा एक्सप्लेन हो सकेगा उतना ज़्यादा एक्सप्लेन करूंगा। मात्र बीस से पच्चीस क्वेश्चन लेंगे उसमें हम लोग और उसको बाकायदा एक्सप्लेन करेंगे। चलिए यहाँ पर बताएंगे क्या होगा इसका आंसर। सी ऑप्शन कह रहे हैं यहाँ पर, अरे शेर कहाँ से आ जाएगा, ठीक है, शेर कहाँ से आ जाएगा, थोड़ा सा ध्यान दीजिए क्वेश्चन के ऊपर, ठीक है। ग्रास है, फिर डैश है, फिर फ्रॉग है, फिर स्नैक है, फिर ईगल है, ठीक है। थोड़ा सा ध्यान दीजिए क्या होगा। इंसेक्ट यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, कीट यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब, डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आ गया आपकी स्क्रीन में, ठीक है। आपसे पूछा गया यहाँ पर among the appliances appliances list below which does the electromagnet, ठीक है, डज नॉट है यूज इलेक्ट्रोमैग्नेट, इनमें से कौन सा इलेक्ट्रोमैग्नेट यूज नहीं करता है, जल्दी से बताएंगे, ठीक है। नीचे सूचीबद्ध उपकरणों में विद्युत चुंबक का प्रयोग नहीं करता, किसमें इलेक्ट्रोमैग्नेट का यूज नहीं करता है, यहाँ पर बताएंगे। टॉयस यहाँ पर कह रहे हैं, टॉयस में क्यों नहीं यूज होते, खिलौने नहीं यूज होते इलेक्ट्रोमैग्नेट वाले जो इलेक्ट्रॉनिकल टॉयज होते हैं जो, ठीक है, बिल्कुल यहाँ पर कह रहे हैं इलेक्ट्रिक बेल, अरे यूज नहीं होता है, डज नॉट यूज, यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेट नहीं यूज होता है, वो बताना है आपको। रूम हीटर बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब दिया है नितिन अहिरवार जी ने, और कितने दिया अभिषेक जी ने, बिल्कुल यहाँ पर बिल्कुल प्राची जी बिल्कुल सही answer. Room heater, room heater में जो आपकी कॉइल लगती है वो नाइक्रोम की होती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, निकिल और क्रोमियम की होती है जिसे हम नाइक्रोम कहते हैं। बिल्कुल यहाँ पे उपेंद्र सिंह जी बिल्कुल सही आंसर, रूम हीटर यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब। चलिए नया क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है। The animal which have the water vascular system, ठीक है, वाटर वेस्कुलर सिस्टम आर, ठीक है, वह पेशी जिनमें वाहिका तंत्र होता है कहलाते हैं, कौन से होते हैं यहाँ पे वाटर वैक्यूल सिस्टम होते हैं जिनमें, जल्दी से बताएंगे। बिल्कुल यहाँ पर नया क्वेश्चन आ गया आपकी स्क्रीन के सामने। क्या होती है, मच्छियां होती है, हाइड्रा होता है, वेल होता है या डॉल्फिन होते हैं, क्या होते हैं? सी ऑप्शन कह रहे हैं यहाँ पे वेल। अरे वेल में तो नहीं होता है, वो तो बाकायदा लंग्स से सांस लेती है, बाकायदा ऊपर आती है वो तो पानी के सांस लेने, ठीक है। वाटर वैक्यूल सिस्टम यहाँ पे पूछा गया है, बिल्कुल हाँ, बिल्कुल यहाँ पर, हाँ बिल्कुल यहाँ पर सही कह रहे हैं यहाँ पर अभिषेक जी, बिल्कुल सही जवाब है। यहाँ पे हाइड्रा यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है आपका, स्पॉन्स एंड हाइड्रा यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है। चलिए यहाँ पर नए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के सारे क्वेश्चन लिए गए हैं, आपके सारे क्वेश्चन रिवाइज हो जाएंगे, इस तरीके से लिया गया है जिससे आपको सारे क्वेश्चन लगा ले आप लोग। चलिए यहाँ पर जल्दी से बताएंगे, दुर्लभ पशुओं की संख्या में कमी का प्रमुख कारण क्या है? यहाँ पर जल्दी से बताएंगे इनमें से प्रमुख कारण क्या है, ठीक है। दुर्लभ पशुओं की संख्या में कमी का प्रमुख कारण क्या है यहाँ पर?
जल्दी से बताएंगे क्या होगा इसका आंसर। बहुत ही बढ़िया ऑप्शन देख के हमें समझ में आ जाएगा कि क्या कमी का कारण है। बिल्कुल यहाँ पे सागर नामदेव जी ने कह दिया है डिफॉरेस्टेशन, बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पर, डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ गया है, बिल्कुल बहुत ही, ये भी बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, हर बार ये क्वेश्चन घुमा के आता है, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा ही जाएगा, ठीक है। बिल्कुल यहाँ पर, ठीक है, ये क्वेश्चन आपको बकायदा दिखेगा। मोबाइल को थोड़ा सा रोटेट कर लीजिए, रिवॉल्यूशन थोड़ा सा इंक्रीज कर लीजिए तो आपको दिखने लगेगा, ठीक है। यहाँ पर जल्दी से बताएं कि आपसे पूछा गया है कि टायर में जो ग्रूव्ड होता है वो काय के लिए होता है, ये बताइए आपसे। सोपान पद वाले टायर में खांचेदार होते हैं, ऐसे क्या कहा जाता है? जल्दी से बताइए क्या कहा जाता है जल्दी से। बहुत ही बढ़िया यहाँ पर आया नया क्वेश्चन है, बहुत ही बार रिपीट आता है ये क्वेश्चन, ध्यान रखेंगे। They provide the grips on the road, बिल्कुल यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। सड़क पर बेहतर पकड़ प्रदान करने के लिए यहाँ पर टायर में क्या होते हैं, आप लोगों ने कभी टायर नहीं देखा है तो जाके देखिएगा, उसमें ऐसे गड्ढे टाइप के ग्रूव्स बने होते हैं, ठीक है। बिल्कुल यहाँ पे वो क्या करता है, रोड पे हमें फ्रिक्शन यानी कि सड़क पे अच्छी ग्रिप बनाने के लिए देता है, ठीक है। चलिए यहाँ पे नया क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने आ गया है, जल्दी से बताएंगे, ठीक है। आपसे पूछा गया voice of the our friend are recognise by, हमारे मित्र की आवाज इसके द्वारा पहचानी जाती है। चलिए बताइए किसके द्वारा पहचानी जाती है आपके मित्र की आवाज। जैसे आप मेरी आवाज बोल रहा हूं मैं, अभी मैंने कुछ देर पहले ही बताया था, तो कैसे पता चलेगी कि कौन बोल रहा है, कैसी आवाज है, ठीक है। लड़, लड़का बोल रहा है, लड़की बोल रही है। चलिए यहाँ पर बताइए, बिल्कुल आर के वर्मा जी ने आंसर किया पीछ से, यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब है, यहाँ पर आपका बिल्कुल सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, पीच यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है। और मैंने क्या बताया था, अगर फ्रिक्वेंसी बढ़ती है तो पीच भी बढ़ता है, ठीक है। अगर हायर फ्रिक्वेंसी है तो हाई पीच होगा यहाँ पर, बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब। चलिए बिल्कुल यहाँ पे उपेंद्र जी बिल्कुल सही जवाब। नया क्वेश्चन आ गया है आपकी स्क्रीन के सामने कि मिट्टी के बर्तनों में किस प्रकार की मृदा का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। Which type of the soil use the pottery, यहाँ पर जल्दी से बताएंगे मिट्टी के बर्तनों में किस प्रकार की मृदा का प्रयोग किया जाती है, ठीक है। जाता है जाती है अपने हिसाब से ले लीजिए, हाँ बिल्कुल। चलिए यहाँ पर हाई पिच लो पिच, यहाँ पर बिल्कुल नया क्वेश्चन आ गया है, यहाँ पर ध्यान रखेंगे। यहाँ पर चिकनी मिट्टी यहाँ पे कह रहे हैं, यहाँ पे यानी कि बिल्कुल क्ले यहाँ पर कहा जा रहा है, यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, यहाँ पे चिकनी मिट्टी, यहाँ पर बी इस ऑप्शन बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। चलिए क्ले यहाँ पे अभिषेक जी बिल्कुल सही जवाब। नया क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जल्दी से बताएंगे क्या होगा, ठीक है। उस धातु को पहचाने जो अम्ल, क्षार, वायु और जल में संरक्षित नहीं है, ठीक है, not corroded by acid base and air. जल्दी से बताएंगे क्या होगा इसका राइट आंसर। बहुत ही ये तो आंखों से दिख रहा है आपको क्या इसका आंसर होना चाहिए सीधे।
बिल्कुल जिंक हो जाएगा, गोल्ड हो जाएगा और गोल्ड, कॉपर, टिन यहाँ पर क्या होगा? बिल्कुल आर के वर्मा जी ने कह दिया है सोना यहाँ पर, बिल्कुल गोल्ड यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है। चलिए थोड़ा सा स्पीड बढ़ाते हैं, नहीं तो वीडियो हमारा ज्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है। An upright image is called, ठीक है जल्दी से बताइए, एक, ठीक है उद्ग्र, ठीक है उद्ग्र प्रतिबिंब का को कहा जाता है, क्या कहा जाता है जल्दी से बताइए। The upright image is called, जल्दी से बताइए, एक उद्र प्रतिबिंब को कहा जाता है, क्या कहा? इरेक्ट यहाँ पे कहा जा रहा है, यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पे शिवानी जी, बिल्कुल यहाँ पर इरेक्ट यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। बिल्कुल यहाँ पे सागर जी बिल्कुल सही है, आर के वर्मा जी बिल्कुल सही, उपेंद्र जी बिल्कुल सही, मीना जी बी ऑप्शन होगा यहाँ पर, ध्यान रखिएगा। चलिए सीएफएल का फुल फॉर्म क्या होता है यहाँ पर जल्दी से बताइए। चलिए चलिए सीएफएल का बताइए क्या नाम होता है, फुल फॉर्म बताना है। CFL is the observation for, ठीक है सीएफएल संक्षिप्त नाम है इसका, जल्दी से बताइए किसका नाम है, संक्षिप्त नाम है यहाँ पर। बिल्कुल यहाँ पर साइंस है, ये तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के बिल्कुल आ सकते हैं ये क्वेश्चन आपके, ये क्यों नहीं पूछा जा सकता है आपसे ये क्वेश्चन, उसके भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर लगाइएगा आप, ठीक है अभिषेक जी, बिल्कुल उसके प्रीवियस ईयर भी पेपर देखना भी बहुत जरूरी है। कॉम्पैक्ट फ्लोरेसेंट लैंप यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब दिया यहाँ पे, ठीक है कॉम्पैक्ट फ्लोरेसेंट लैंप यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पर आपका, जो कि हमारा सी वाला ऑप्शन है, बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब है, यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है, जो कि शिवानी जी, नितिन जी, योगेश जी सभी लोग दे रहे हैं यहाँ पर, बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर सभी लोग बताएंगे नए क्वेश्चन के ऊपर, नया क्वेश्चन आ गया है। कमेंट सेक्शन में अगर मेरे को बताएंगे, अगर आप लोग एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ना चाह रहे हैं हर क्वेश्चन को, ठीक है, जितना मुझे उस क्वेश्चन को लेके ज्ञान होगा मैं आपको और भी बता दूंगा, तो उसके लिए नई हम लोग चीजें स्टार्ट कर देंगे, ठीक है, नए वीडियो को स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि ये तो हमारा प्रैक्टिस के लिए चल रहा है। चलिए यहाँ पे बताएंगे आप लोग, जैसे और भी ज्यादा इंफॉर्मेशन हो, जैसे कर्ड टेस्ट यहाँ पे पूछा है कि दही, दही का स्वाद खट्टा होता है किसके प्रेजेंस में, ठीक है, तो आपको यहाँ पर आंसर बताना है, तो क्यों होता है ये भी मैं आपको बता देता अगर हम लोग एक्सप्लेनेशन में पढ़ रहे होते थे, ठीक है, किसकी वजह से हो रहा है, जितने भी पॉइंट एक क्वेश्चन से बन सकते हैं। लैक्टिक एसिड यहाँ पर सभी लोग कह रहे हैं, बिल्कुल लैक्टिक एसिड यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, लैक्टिक अम्ल यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है आपका, ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट जवाब है, ठीक है। तो सभी लोग कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा अगर आप लोग एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ना चाह रहे हैं तो। चलिए यहाँ पर आपसे पूछा गया है होमोग्लोबिन के बारे में, are red pigment is present, ठीक है, होमोग्लोबिन में जो रेड पिगमेंट होता है वो किसकी, किसके कारण होता है, किसकी मौजूदगी के कारण होता है, ये बताएंगे। वर्मा जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप दोनों, वर्मा जी बिल्कुल, आर के वर्मा जी भी बिल्कुल सही है, बृजमोहन वर्मा जी भी सही उत्तर कह रहे हैं, लैक्टिक एसिड बिल्कुल, कमलेश जी बिल्कुल सही, लैक्टिक एसिड बिल्कुल सही जवाब है। नया क्वेश्चन है आपसे कि आरबीसी में जो आपके रेड पिगमेंट किसकी प्रेजेंट से होता है? बिल्कुल यहाँ पे आरबीसी कहा है यहाँ पर, बिल्कुल यहाँ पर सागर जी बिल्कुल सही, मीना जी बिल्कुल सही, आरबीसी के कारण बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये क्वेश्चन थोड़ा जाना पहचाना है आपकी नजरों के सामने। चलिए आपसे पूछा है कि यहाँ पे ढीली मिट्टी इसके विकास की मदद करती है, ठीक है, इसके विकास में मदद करती है, किसके विकास में मदद करती है यहाँ पर? बिल्कुल योगेश सिसोदिया जी डी ऑप्शन कह रहे हैं, आरबीसी पिछले वाले का बिल्कुल सही जवाब है। नया क्वेश्चन आ गया आपकी स्क्रीन पर, ठीक है, जल्दी से बताएंगे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 32 है ये। चलिए यहाँ पर बताएंगे ढीली मिट्टी इसके विकास में मदद करती है, किसके विकास में मदद करती है? ऑल ऑफ यहाँ पे कहा जा रहा है, सभी लोगों की तरफ से ऑल कहा जा रहा है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पर ध्यान रखें सूक्ष्म जीव और आपके केचुए यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पे माइक्रोब्स और माइक्रोब्स ऑफ अर्थवॉर्म यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, जो कि हमारा ए ऑप्शन है। बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल है, डी ऑल यहाँ पर सही नहीं होगा। सागर जी बिल्कुल सही जवाब दिया है आपने। चलिए नया क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, जल्दी से बताएंगे major cause of destruction of forest cover, जल्दी से बताएंगे, ठीक है। वन आच्छादन में आ, क्या विनाश में प्रमुख कारण है यहाँ पर, जल्दी से बताएंगे क्या इसका राइट आंसर होगा। चलिए यहाँ पर चलिए, और ध्यान रखिएगा मंडे से आपका शायद से mpsi और आपके जिसमें भी हिंदी आती है ध्यान रखिएगा उसकी क्लास आपकी स्टार्ट होने वाली है, ठीक है। मंडे से आपके बाकायदा आपको टाइम बता दिया जाएगा, तो ध्यान रखिएगा। चलिए यहाँ पर बताइए आपसे क्या होगा, बिल्कुल यहाँ पर सही ऑप्शन दे रहे हैं सभी लोग, डी ऑप्शन बिल्कुल, ए और बी यहाँ पर बिल्कुल, बांध का निर्माण और अति चराई यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब, दोनों ऑप्शन यहाँ पर सही है, इस हिसाब से हमारा डी ऑप्शन करेक्ट है। बिल्कुल ए और बी यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, इस हिसाब से डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। चलिए नए क्वेश्चन के उत्तर, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है आपके एमपी पुलिस में, ठीक है, एमपी पुलिस में ये क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। एसएस ले लीजिए इसका स्क्रीनशॉट, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कभी क्वेश्चन को घुमा के पूछता है, बाकी ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, ठीक है। अम्लता के आ, समस्या से उपचार के लिए कौन सी गोली की चिकित्सा द्वारा सिफारिश की जाती है, ठीक है, जल्दी से बताएंगे कौन सी गोली की सिफारिश की जाती है चिकित्सा द्वारा आपको। चलिए यहाँ पर बताएंगे सभी लोग एंटा एसिड यहाँ पर कह रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पे सही जवाब है एंटा एसिड, जो कि हमारा सी ऑप्शन है, बिल्कुल सही जवाब है एंटा एसिड, यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, ध्यान देखेंगे एंटा एसिड यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं नए क्वेश्चन की तरफ हम लोग। चलिए ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, इससे भी आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं, म्यूकस से क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, ठीक है। पेट के अस्तर, ठीक है, आप पेट के अस्तर द्वारा स्रावित किया गया श्लेष्म क्या आपको पूछा गया है, जल्दी से बताएंगे। The mucus secreted by the lining of the stomach, जल्दी से बताएंगे कौन सा किया गया श्लेष्मल कौन सा है यहाँ पर, जल्दी से कौन सा आंसर आपको सही बैठ रहा है यहाँ पर बताएंगे। म्यूकस से क्वेश्चन आपको पूछा गया है, ये क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया रहता है म्यूकस से, ठीक है। बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब दे रहे हैं यहाँ पर, नहीं नहीं यहाँ पर कह रहे हैं यहाँ पर आप लोग किल हार्म बैक्टीरिया, तो अगर वो म्यूकस अगर उसे मारेगा तो एचसीएल क्या काम करेगा। ऑल यहाँ पे कह रहे हैं कुछ लोग, यहाँ पर ध्यान रखिएगा प्रोटेक्ट करता है स्टमक के। देखिए एचसीएल होता है हमारे पेट के अंदर, स्टमक के अंदर, ठीक है। ये हमारा स्टमक है, इसके अंदर एचसीएल है। इस एचसीएल से प्रोटेक्ट करने के लिए एक लेयर होती है जो कि म्यूकस की लेयर होती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो क्या करेगा इसका right answer, protect the stomach lining of the harmful substance. यहाँ पर बिल्कुल आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है, यहाँ पर ध्यान रखेंगे। यहाँ पर म्यूकस की लेयर होती है प्रोटेक्शन के लिए आपके स्टमक में, ध्यान रखिएगा। ये बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है आपका। चलिए कमलेश जी बिल्कुल सही, बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, ध्यान रखिएगा। ए ऑप्शन कह रहे थे आप लोग, ए ऑप्शन करेक्ट जवाब है, ठीक है। आपसे पूछा है क्या नारियल इसका उदाहरण है ना, coconut is the example of. चलिए कोकोनट किसका एग्जाम्पल होता है यहाँ पर, जल्दी से बताएंगे कोकोनट किसका एग्जाम्पल है, ठीक है। यहाँ पर बताइए वा, वायु परासर यहाँ पर, ठीक है, पशु परासर, मानव परासर, यहाँ पर डिस्पर्सल, यहाँ पर किसमें water dispersal, man dispersal, animal dispersal या विंड डिस्पर्सल। यहाँ पर बता रहे हैं सभी लोग डी ऑप्शन कह रहे हैं, यानी कि वाटर, बिल्कुल यहाँ पे वाटर डिस्पर्सल यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब, डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट, ठीक है। बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब है, यहाँ पर जल यहाँ पर बिल्कुल सही कह रहे हैं आर के वर्मा जी, ठीक है, आपने कल लिख दिया है जल को। चलिए नया क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है, जल्दी से बताएंगे, ठीक है। सभी जानवर प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से खाद्य के लिए पौधों पर निर्भर है, इसलिए इन्हें कहते हैं, ठीक है, जो पौधों पर निर्भर है। देखिए किसी और पर निर्भर की बात हो गई यहाँ पर है, ठीक है, निर्भर की यहाँ पर बात हो गई, यहाँ पर ध्यान रखेंगे। चलिए यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पे खाद्य यानी कि भोजन के लिए दूसरों पे निर्भर है, यहाँ पर ध्यान रखेंगे। पूछा जा रहा है पूरे क्वेश्चन में कि सभी जानवर प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से खाद्य के लिए पौधों के पौधों पर निर्भर है, इसे उन्हें कहा जाता है, क्या कहा जाता है, परजीवी। यहाँ पर देखिए खाद्य के लिए पूछा जा रहा है आपसे, ठीक है, खाद्य के लिए पूछा जा रहा है, भोजन के लिए यहाँ पर, जिसे हम लोग कहते हैं यहाँ पर ध्यान रखेंगे परपोषित, यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब है, ठीक है। यहाँ पर जो आपके यहाँ पैरासाइट परजीवी जो दूसरों पर डिपेंड होते हैं, यानी कि टिके होते हैं, जैसे को आपको मैंने अमरबेल बताया था कि पैरासाइट वो एक खंबा रहता है उसमें चढ़ जाता है, यानी कि दूसरों पर निर्भर रहते हैं वो, इस तरीके से। यहाँ पे खाद्य लिखा हुआ यानी कि भोजन के उससे आपसे पूछा गया है, यहाँ पर ध्यान रखेंगे। There foods के बारे में बात करेगी तो जिसके दूसरों पे डिपेंड होंगे तो आप परपोषित कहा जाता है, ठीक है, और खुद पे निर्भर रहते हैं यानी कि उनको खुद का भोजन वो खुद ही बना लेते हैं तो उसे स्वपोषित कहा जाता है, ध्यान रखिएगा यहाँ पर। इस हिसाब से इसका राइट आंसर क्या होगा, सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक है, हेट्रोफाइट यहाँ पर बिल्कुल सही है, परपोषित यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है जो कि हमारा सी ऑप्शन है।
ठीक है, ध्यान रखिएगा ये बहुत ही, इसीलिए इन दो चारों ऑप्शनों का ऐसे डाला इन लोगों ने कि आप लोग क्या करेंगे कि खुद पे डिपेंड होने के लिए आप क्या करेंगे, परजीवी डाल देंगे इसका राइट आंसर। पर खाद्य से की बात हो रही है यहाँ पर, फूड की बात हो रही थी। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर नया क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। चलिए यहाँ पर आ गया है नया क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। अब आपको पता चल जाएगा, मैं ये एग्जाम्पल देने वाला था पर मैंने नहीं दिया। ठीक है, पेड़ों और झाड़ियों पर बढ़ती अमरबेल, देखिए अमरबेल आ गया यहाँ पर, किसका उदाहरण है? अब आंसर दे सकते हैं आप लोग। अब देखिए बैक टू बैक रखा गया है जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि ऊपर क्या कहना चाह रहा था और अभी क्या कहना चाह रहा है ये आंसर। चलिए बिल्कुल यहाँ पर क्या दूसरों पर निर्भर है। अब ये खाने की बात नहीं चल रही है, ठीक है, दूसरों पर निर्भर है। अमरबेल आपने देखी होगी, अगर अगर पेड़ देखा होगा या फिर ऐसा कोई बाहर देख लिया होगा तो उसके ऊपर चढ़ती चली आएगी वो बाकायदा, मतलब परजीवी यानी कि दूसरों पर निर्भर है, यहाँ पे वो खुद से नहीं टिक के रह सकती है। चलिए परजीवी यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। सब उम्मीद है आप लोगों को चीज समझ में आ गई होगी। चलिए इसी से रिलेटेड अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, ये बताएंगे आप लोग, अब और भी क्लियर हो जाएगा अगर किसी को नहीं क्लियर हुआ है तो। ठीक है, दो विभिन्न जीवों में संबंध जो एक साथ रहते हैं और परस्पर लाभान्वित है यहाँ पर। ठीक है, चलिए यहाँ पर the relation between two different organism which living together mutually benefited are, क्या होगा इसका राइट आंसर यहाँ पर? मैंने हर बार ये लोग बताया है, कितनी बार मैंने आपको ये बताया, गलती की कोई गुंजाइश नहीं है। सी ऑप्शन जो कह रहे हैं अभी हमने पीछे पड़ा है, ठीक है, म्यूचुअली बेनिफिटेड यहाँ पर, अरे वो अमरबेल उसके ऊपर चढ़ के जा रही है तो उस रॉ उसको पेड़ को उसको क्या फायदा उससे? म्यूचुअली बेनिफिटेड यानी कि दोनों को फायदा है, मेरे को भी फायदा तेरे को भी फायदा, दोनों को फायदा। ध्यान रखिएगा यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पे सिम्बायोटिक रिलेशन, यहाँ पे सहजीवी, यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर से बिल्कुल यहाँ पर इसका एग्जाम्पल आप लोग किसको दे सकते हैं, लाइकेन को दे सकते हैं, जिसमें हमारे क्या होता है लाइकेन को दे सकते हैं आप, फंगिस और फंगी और एल्गी दोनों साथ में रहती है यहाँ पर, उसको बिल्कुल हम लोग लाइकेन कहते हैं, उसके सिम्बायोटिक रिलेशन होता है यहाँ पर। ध्यान रखिएगा यहाँ पर आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है, सहजीवी यहाँ पर बिल्कुल नितिन अहिरवार जी बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर उपेंद्र जी, कमलेश जी बिल्कुल बढ़िया आंसर कर रहे हैं, शिवानी जी बिल्कुल सही। नया क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है यहाँ पर, जल्दी से बताएंगे क्या होगा। ठीक है, एक लोहार का एक, ठीक है, एक लोहार एक उपकरण बनाने के दौरान लोहे के एक गर्म टुकड़े को, ठीक है, घन से पीट पीटता है, ठीक है, घन ताड़न घन ताड़न के कारण बल का प्रभाव है। ठीक है, यहाँ पर बताएंगे क्या होगा। अब ब्लैक स्मिथ, यहाँ पर एक हैमर को कहा गया blacksmith hammer a hot piece of iron while making tool, effect of a force due to the hammering is, क्या होगा यहाँ पर, क्या हो जाएगा उसके इफेक्ट से क्या होगा, वॉल्यूम चेंज हो जाएगा, डेंसिटी चेंज हो जाएगी, शेप चेंज हो जाएगा या मास बदल जाएगा उसका, क्या हो जाएगा यहाँ पर? मास तो बिल्कुल नहीं बदलेगा, मास तो कहीं पे नहीं बदलेगा यहाँ पे, ठीक है, बिल्कुल यहाँ पर आप मास तो बिल्कुल चेंज नहीं होगा, अर्थ पे भी चले जाएंगे, मतलब मून पे भी चले आएंगे तो भी उसका मास चेंज नहीं होगा। डेंसिटी यहाँ पे नहीं बदलेगी, वॉल्यूम उसका नहीं बदलेगा, यहाँ पर उसका मारने कूटने से उसका शेप बदल जाएगा। बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब दे रहे हैं आप लोग, शेप चेंज हो जाएगा, मास नहीं बदलेगा। मास कहाँ बदलता है, ध्यान दीजिएगा, मास नहीं चेंज होगा उसका, ठीक है, उसका शेप बदल जाएगा, ध्यान दीजिएगा, शेप बदल जाएगा उसका। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पर नए क्वेश्चन की तरफ हम लोग। आपसे पूछा गया है क्या, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा अपशिष्ट, ठीक है, गलोपचार, ठीक है, जलोपचार में उत्पादक है, ठीक है, यहाँ पर बताएंगे जल्दी से क्या होगा इसका right answer. Which of the following is is are product of waste water treatment, क्या होगा इसका राइट आंसर? ठीक है कमलेश जी, शायद आपका फोन में आपका नेट का थोड़ा सा दिक्कत चल रहा है, थोड़ा सा आपको रिवोल्यूशन बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। और फोन को अगर आपने वर्टिकल रख रखा है, ऐसे खड़े में देख रहे हैं, तो आप उसको रोटेट कर लीजिए, ठीक है, तो थोड़ा सा आपको दिखने लग जाएगा सही से। चलिए यहाँ पर बताइए, मैं थोड़ा सा और जूम कर देता हूँ मेरे तरफ से जितना हो सकता है। चलिए यहाँ पर बताएंगे which of the following waste water treatment, ठीक है, यहाँ पर बताएंगे सीवेज यहाँ पर कहा जा रहा है, यहाँ पर राइट आंसर इसका क्या होगा, बिल्कुल यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आपका बोथ यहाँ पर बायोगैस और स्लज यहाँ पर बिल्कुल ठीक है, गोबर गैस एवं मल दोनों यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब होगा, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, ठीक है, बिल्कुल आपका सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है, जो कि बिल्कुल नामदेव जी, मीना जी बिल्कुल सही उत्तर दे रहे हैं आप दोनों। चलिए आगे चलते हैं यहाँ पर नए क्वेश्चन के ऊपर। नया क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, यहाँ पर बताएंगे, ठीक है, एक से अधिक कोशिका से बने जीवों को कहा जाता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एक से अधिक कोशिका के बने जीवों को क्या कहा जाता है, आपको ये बताना है। बिल्कुल नाम से ही समझ में आ रहा है हमें कि उन्हें क्या कहा जाता है। बिल्कुल शिवानी जी ने तो बहुत ही तेजी से आंसर भी कर दिया है। चलिए बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब दिया है, बिल्कुल सागर जी ने क्या है बहुकोशिका, यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब, मल्टी सेल ऑर्गेनिज्म यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, बहुकोशिका जीव यहाँ पर कहा जाता है, जो कि सी ऑप्शन है। बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब। चलिए एक और आया है क्वेश्चन, थ्योरी से क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के सामने। आपसे पूछा गया यहाँ पे which material did Robert Hooke first observe under the magnifying device during the discovery of cell. कोशिका की खोज के दौरान रॉबर्ट हुक, ठीक है, कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने करी है, ठीक है। आवर्धक युक्ति के तहत किस पदार्थ के पहले प्रकाशित किया था, प्रकाशित किया था यहाँ पर, ठीक है, बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर कह रहे हैं। यहाँ पर बहुत ही इजी क्वेश्चन और बहुत ही बार क्वेश्चन पूछा जाता है। 1665 में रॉबर्ट हुक ने क्या है यहाँ पर सेल को डिस्कवर किया था, डेड सेल को डिस्कवर किया था। पहली बात तो सेल को नहीं, डेड सेल को, ठीक है। तो किससे किया था, बिल्कुल यहाँ पे thin slice of cork, cork के पतले भाग को, ठीक है, छिलका यहाँ पर देखिए, यहाँ पे हुक से रॉबर्ट, देखिए कभी कभार रॉबर्ट ब्राउन और रॉबर्ट हुक में कंफ्यूज हो जाते हैं। हुक बोला है, हुक कैसा होता है, ऐसा होता है हमारा एस शेप का हुक होता है। हुक से आप क्या निकालोगे, एक स्लाइस को निकालोगे, और ये स्लाइस किसकी होती है, ये पेड़ की स्लाइस होती है आपकी, ठीक है, ध्यान रखिएगा यहाँ पर डेड सेल होता है ये।
चलिए, बार्क होता है, पेड़ का बार्क था, उससे उनने खोज करी थी। 1965 नहीं था, 1665 था शायद से, देख लीजिएगा एक बार, मेरे को जितना याद है। चलिए नया क्वेश्चन है आपकी इसमें पूछा जा रहा है, silk obtained from the which of the following stage of the silk moth. जल्दी से बताएंगे क्या होगा इसका राइट आंसर। नितिन जी यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब दिया पिछले वाले का आंसर। यहाँ पर नया क्वेश्चन आ गया आपकी स्क्रीन पर, जल्दी से बताएंगे क्या होगा। बस थोड़ी सी देर की क्लास हो रही है हमारी, 50 क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो जाएंगे। प्रैक्टिस के लिए आपके 50 क्वेश्चन लिए जाते हैं ताकि आप देख पाएं कि आपके 40 प्लस क्वेश्चन बन रहे कि नहीं बन रहे। चलिए नया क्वेश्चन जल्दी से बताइए क्या होगा। यहाँ पर सभी कह रहे हैं पूपा, यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, प्यूपा यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। यहाँ पर बिल्कुल कमलेश, बिल्कुल कमलेश जी बिल्कुल सही जवाब दिया है आपने। चलिए बिल्कुल ज्योति मीना जी, अहिरवार जी बिल्कुल सही, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपसे पूछा है। यहाँ पे रिक्टर स्केल पे पूछा गया आपसे, जल्दी से बताएंगे। आपसे पूछा गया यहाँ पर भूकंप विनाशकारी होते हैं जिनका परिणाम रिक्टर पैमाने पर, रिक्टर पैमाने पे आपसे कितना दिखाता है ये बताना है आपको। Earthquake which are destructive are those whose magnitude on the Richter scale. जल्दी से बताएंगे, ग्रेटर देन होता है, लेस देन होता है या क्या होता है? ग्रेटर देन कह रहे हैं यहाँ पर सात से ज्यादा होता है। बिल्कुल यहाँ पर बहुत ही सही जवाब यहाँ पर आर के वर्मा जी बिल्कुल यहाँ पर सेवन लिख रहे हैं, सेवन के आगे यहाँ पर अच्छा एक ही चीज लिखी हुई सेवन, बिल्कुल सही जवाब, ग्रेटर देन सेवन बिल्कुल सही जवाब, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। चलिए बिल्कुल यहाँ पे कमलेश जी, आर के वर्मा जी बिल्कुल सही, उपेंद्र जी बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पे, मीना जी बिल्कुल सही, अभिषेक जी, शिवानी जी, सभी लोगों का बढ़िया उत्तर है। चलिए नया क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, ये क्वेश्चन सेल का क्वेश्चन है और ये मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मान लीजिए इसे MP_POLICE में ये क्वेश्चन पूछा जाता ही जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट, अगर सेल से क्वेश्चन बन रहे हैं तो ये क्वेश्चन जरूर आएगा। आपसे पूछा गया basic structural and functional unit of life from is, सभी जीव रूप, रूपों में मूल संचारात्मक और प्रकार्य इकाई है, क्या होगी यहाँ पर जल्दी से बताएंगे क्या होगा यहाँ पर। बिल्कुल यहाँ पर सभी लोग कह रहे हैं सेल, यहाँ पर बिल्कुल मैंने ऑप्शन आपको आंसर बता भी दिया था, फिर भी आप लोगों ने आंसर इसका सही नहीं किया है। Basic and structural functional unit of इसे कहा जाता है, आर के वर्मा जी बिल्कुल सेल यानी कि कोशिका, बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पे, टिश्यू नहीं कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है, थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा इस क्वेश्चन को, मैं जितना जूम हो सकता है यहाँ से जूम कर देता हूं आप लोगों के लिए। चलिए यहाँ पर बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। नया क्वेश्चन आ गया है आपकी स्क्रीन पर, जल्दी से बताइए क्या होगा। ठीक है, why is it not the advisable to sleep in a room with the burning coal inside the room. ठीक है, यहाँ पर कमरे में जलते हुए कोयले के साथ सोना क्यों उचित नहीं है यहाँ पर। ठीक है, कोई ऐसा करा तो नहीं किसी ने ठंडी के टाइम में। ठीक है, जल्दी से बताएंगे कौन सा है इसका राइट आंसर। ठीक है, कमरे में जलते हुए कोयले को एक साथ सो एक कोयले के साथ सोने का क्या उचित नहीं है, क्यों उचित नहीं है बताइए। यहाँ पे डी ऑप्शन कह रहे हैं सभी लोग, बिल्कुल कार्बन मोनोऑक्साइड क्या रिलीज होती है, इनहेल एक्सहेल आप कर लोगे वो आपके लिए पॉइजनस का काम करेगी। यहाँ पर बिल्कुल डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। बिल्कुल ज्योति जी यहाँ पे सही जवाब है, डी ऑप्शन होगा। आर के वर्मा जी ध्यान रखेंगे, शिवानी जी बिल्कुल सही जवाब। चलिए आगे चलते हैं यहाँ पर हम लोग एक और क्वेश्चन के ऊपर। चलिए नया क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है, यहाँ पर बताएंगे। इमेज से क्वेश्चन हर बार आता है और इस बार भी आएगा ही, सारे पेपरों में इमेज से क्वेश्चन आता है, तो ध्यानपूर्वक क्वेश्चनों को पढ़ लीजिएगा, ठीक है। कब रियल बनाता है, कब कॉनकेव बनाता है, ये आप लोग बिल्कुल बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा। Which of the following can be used a real image, आपको रियल इमेज बताना, निम्न में से कौन सा वास्तविक प्रतिबिंब बनाने के प्रयोग लाया जा सकता है, कौन सा होगा यहाँ पर राइट आंसर? बिल्कुल यहाँ पे कॉनकेव मिरर। शुरू का क्वेश्चन ही अगर आप लोगों ने देखा होगा तो उसके भी आप उसी बेस पे ये क्वेश्चन था, बस घुमा दिया गया है, ठीक है, कि आपका सूर्य का रियल प्रतिबिंब आपसे पूछा गया था रियल इमेज बनाने के लिए। बिल्कुल यहाँ पे कॉनकेव मिरर ओनली यहाँ पर कह रहे हैं, कॉनकेव मिरर यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, जो कि हमारा ए ऑप्शन है। बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब दिया है मीना जी, बिल्कुल सही जवाब यहाँ पर ए ऑप्शन, कमलेश जी बिल्कुल सही जवाब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज का शायद से आखिरी क्वेश्चन है ये, तो उम्मीद है सभी लोग इसका राइट आंसर देंगे। चलिए यहां पर पूछा गया है आपसे, पृथ्वी पर मनुष्य द्वारा लगाया गया दाब न्यूनतम होता है जब वह, जल्दी से बताइए। पृथ्वी पर ध्यान रखिएगा, आप लोग अभी बैठे होंगे, खड़े होंगे, लेटे होंगे, दौड़ रहे होंगे, भाग रहे होंगे, जो भी कर रहे होंगे, तब आपका फोर्स यहाँ पे क्या होगा आपको बताना, बल आप कब से कम लगाते हो, कब लगाते हो। पृथ्वी पर मनुष्य द्वारा लगाया गया दाब न्यूनतम होता है जब वह क्या करता है, यहाँ पे ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। अगर वो दौड़ता है, फीट पे खड़ा होता है, या फिर वो कहता है क्या करता है, इससे वो बताएंगे। जमीन पर सोता है, यहाँ पर सागर नामदेव जी ने कहा है सोने पर, बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पर, ठीक है। एकमात्र क्या है यहाँ पर सही जवाब आपका है स्लिप ऑफ द ग्राउंड, यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है। जमीन पर सोता है जब वो, बिल्कुल सही जवाब है। जब वो क्या करता है, पृथ्वी पर न्यूनतम यानी कि सबसे कम दाब देता है। स्टैंड ऑन द फुट यहाँ पर जो कह रहा है वो तो ज्यादा देता है, कम नहीं देता है। आपको मिनिमम पूछा था यहाँ पर आपका, जब आप लेट जाओगे तो सबसे ज्यादा दाब कम रहता है उसका। बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब है, यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट जवाब है। सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं करा है, ठीक है। चलिए यहां तक हमारे क्वेश्चन खत्म हो गए हैं। वीडियो को एक बार सभी लोग लाइक कर देंगे और अगर किसी ने शेयर नहीं किया अभी तक तो शेयर करना ना भूले। और अर्जुन सर की जीएस जीके और MP gk की क्लास जो कि 100 क्वेश्चन आज उनने लिए थे बाकायदा आप लोगों के लिए टेस्ट के हिसाब से, तो जाके आप लोग देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको बाकायदा चैलेंज सीरीज मिलेगी, टेस्ट मिलेगा, आप लोग उसको लगा सकते हैं। बहुत ही धुआंधार तरीके से एकदम स्पीड से आपको पढ़ाया जाता है। और आपकी कल या परसों से या फिर मंडे से, शायद से मंडे से MP gk की आपकी एकदम बेसिक से, एकदम बेसिक से एकदम नीचे के स्तर से वापस से अर्जुन सर जी MP GK स्टार्ट कर रहे हैं एकदम उनकी ट्रिक के साथ, ठीक है, ट्रिकों के साथ। जैसे कि आप लोग जो लोग पढ़ चुके हैं उन लोगों को पता होगा, एकदम धुआंधार ट्रिक से आपको पढ़ाया जाता है जिससे आपको पूरा याद रहेगा, ठीक है। तो MP GK की वापिस से शुरू हो रहा है आपका, ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, जिनने नहीं पढ़ रखा है वो दोबारा पढ़ लीजिएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। थैंक यू दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए। धन्यवाद आप सभी लोगों का। रात्रि मस्त रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और पढ़ाई करते रहिए। Thank you.